मैं Islamuddin Khan और आप देख रहे हैं prahar times. महाराष्ट्र के नांदेड़ में सरकारी अस्पताल में मौतों का आंकड़ा थमने का नाम नहीं ले रहा है। 24 लोगों की मौत के कुछ ही घंटे बाद सात और लोगों की मौत की पुष्टि हुई है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक 48 घंटे में 31 लोगों की मौत हो गई है। दरअसल अधिकारियों ने मंगलवार को इसकी पुष्टि की है कि 1 और 2 अक्टूबर के बीच सात और मौतें हुई हैं। खबरों के अनुसार नांदेड़ के जिला सूचना कार्यालय ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर इसकी पुष्टि की है। इसके बाद 48 घंटों में अस्पताल में मृत मरीजों की संख्या कुल 31 हो गई है। वहीं इस मामले को लेकर अब महाराष्ट्र में राजनीति भी तेज हो गई है। आपको बता दें कि इससे पहले 30 सितंबर से 1 अक्टूबर के बीच 24 घंटे में नांदेड़ के डॉक्टर शंकर राव चौहान सरकारी मेडिकल कॉलेज और अस्पताल में 24 लोगों की मौत हुई थी। महाराष्ट्र स्वास्थ्य विभाग के एक शीर्ष अधिकारी ने सोमवार को कहा कि 24 मृतकों में 12 शिशु यानी कि छोटे बच्चे शामिल हैं। उसके बाद सात और अन्य लोगों की मौत हो गई है। बताया जा रहा है कि इस अस्पताल में मौतों का आंकड़ा बढ़ता ही जा रहा है।